मंगलबर को जुलाव स्पताल सहीद जनपद में 170 केंद्रों पर 22,050 लोगों को कोविट का वैक्सिनेशन किया गया जिसमें प्रतम डोज लेने वालों में मात्र 9,452 और दूसरी डोज लेने वालों में 12,598 लोग शामिल रहें जिसके संबंद में CMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि अभी भी प्रतम डोज लेने के बाद दूसरी डोज लेने वालों की संख्या कम है CMO ने लोगों से कहा कि कोविट प्रोटोकॉल का पालन करे भीर भाणड वाले जगों पर ना जाएं तथा समय से अपना दूसरा डोज अवश्य लगवाले इस संबन में गोरगपूर नियू से दूरभाज पर बात करते हुए CMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने कहा रावश्य लगवाले जन तक में 170 जगहों पर वैक्सिनेशन चल लाए है आज हमने 22,000 से ज्यादा डोज लगाया है अभी तक हमारे जिले में 30,44,000 से उपर का डोज लगा दिया है इसमें ते पर्स डोज 22,70,000 से उपर है और सेकेंड डोज 7,00,000 से उपर है पर्स डोज 22,00,000 सेकेंड डोज 7,00,000 लगाया है इस तरह पर हमने करीब 30,00,000 दोज लगा रखे हैं अभी वी हमें पूरे जनता में 36,00,000 लोगों को गर्क्सिनेशन करना है अभी बहुत सारे लोग बचे हुए हैं और सेकेंड डोज के ले भी बहुत सारे लोग बचे हुए हैं दो लाग्ट आयते लोग के लिंगा 84 दूंसरी उपर हो गया है तो हमें जनता से अपील है कि वोग का जिनका 84 दूंसरी लें 2 फेर हो गया है वो लोग हमारे सिटी आ जाल जाये और वैक्सिनेसन के रूत रहें बैसिनेशन बिल्कुल निसुट है और लगातार चल रहा है तातों दिन चल रहा है संदे को छोड़ करके छुटियों में भी हो रहा है अभी जिस तरह से 15 दिल पहले लोगों की जावुक्ता इतनी पढ़ी हुई सी लोग आ रहे से अभी तोड़ा कम हो गया है लेकिन हमें बिल्कुल निल्कुल खुड़ा रहा है अभी